नमस्कार दर्शकों, मैं हूं प्रज्ञा। आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। खबरों की ओर रुख करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम वही खबरें आपको दिखाते जो आपको जानना जरूरी है, क्योंकि सच जरूरी है। एफ डी सी एम का चिचगांव में हो रहा है नियम बाह्य काम। भंडारा जिला एफ डी सी एम के तहत आने वाले सोनेगांव वन परिक्षेत्र के चिचगांव में मिश्रा रोपवन का काम नियम बाह्य तरीके से करवाया जा रहा है। वन परिक्षेत्र सोनेगांव के अंतर्गत आने वाले चिचगांव कंपार्टमेंट नंबर एक सौ छियासी में महाराष्ट्र राज्य रोजगार गारंटी योजना के तहत पच्चीस हेक्टेयर क्षेत्र में मिश्र रोपवन मंजूर किया गया है। बताते हैं कि विविध योजना के माध्यम से किए जाने वाले पौधारोपण के लिए साधारणतः फरवरी से मार्च महीने तक गड्ढे खुदाई के काम किया जाता है। एफ डी सी एम के अधिकारी ने नियम की धज्जियां उड़ाते हुए जुलाई महीने में गड्ढे खुदाई का काम किया है। करीबन सत्ताईस हजार से भी ज्यादा पौधारोपण के लिए खुदाई का काम मजदूरों को केवल तेरह रुपए उनसठ पैसे प्रति गड्ढे के हिसाब से देकर मजदूरों को बताते हैं कि काम मिश्रा रोपण का अगले पाँच साल तक का प्लान है और उस पर पच्चीस से भी ज्यादा का निधि अभी मंजूर हुआ है, लेकिन शुरुआती दौर में ही नियम बाह्य काम करने निधि का गबन करना शुरू होने की खबर है। बताते हैं कि यह काम एम आर ई जे के मजदूरों से करना है। पता चला है कि प्रत्यक्ष रूप में सत्तर अस्सी मजदूर काम पर है, लेकिन मस्टर्ड में बोगस मजदूर दिखाकर ज्यादा संख्या बताई गई है। इस संदर्भ में चिचगांव के वनरक्षक मेश्राम को पूछने पर वे कैमरा के सामने न बोलते हुए इधर उधर भाग रहे थे। स्थानीय नागरिकों ने चिचगांव कंपार्टमेंट नंबर एक सौ छियासी में हो रहे नियम बाह्य कामों की जांच कर दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई की मांग की है। आइए हमारे भंडारा ब्यूरो चीफ निशांत लांजेवार की ग्राउंड रिपोर्ट।
तेरा रुपये म्हणते बाबा.
तेरा रुपये.
हो.
अच्छा. दिवस दिवसभरातून किती गड्डे होते खोदता मग?
किती मजूर आहे?
हम्म. केव्हा वीस येईल काही पंधरा होते, पहिले पहिले वारली तर दहा होत, आठही होत.
हो का? केव्हापासून चालू केला ते?
झाला असेल एक दीड हप्ता.
हो का?
हो.
किती गड्डे तर किती गड्डे खोदायचे होते
हम्म, ते सोळा गड्डे देते.
एका दिवसाचं?
हो.
तेराच्या हिशोबानं परवडते मग तुम्हाला?
आता परवड नको जाऊन दे आता वणी करावले
मजुरी मजुरीचा रेट किती आहे म्हणते याचा?
आपल्या गावाकडे.
नाही, एफ डी सी एमचा मजुरीचा रेट अरे तीनशे
का जण बाबा आम्हाला माहीतच नाही
तुम्हाला
एकचाळीस रुपये आहे ना राजाभाऊ, वन विभागाच्या मजुरीचा रेट प्रति दिवस तीनशे एकचाळीस रुपये आहे.
सोळा रुपये गड्डा नाही परवडे साहेब, तसं
बावीस रुपये त्रेपन्न पैसे गड्डा भेटायला पाहिजे.
हो साहेब.
पण आता ते आता म्हणते तर आता आमच्या हातचा काम आहे का तो?
बारा रुपये, दहा रुपये, बारा रुपये का अकरा रुपये गड्डा देऊन राहिले.
फॉरेस्ट गार्ड कोण आहे?
ते आहेतच ग.
कोण?
हो का?
अच्छा,
नाव नाव द्या.
का आता आम्ही नवीन आहे, आम्ही मुंडीपार
आता तुम्ही कोण्या गावी राहता?
मुंडे
हो, किती किती लोक आहेत आता तुम्ही इथे?
हा सडक मुंडीपार तरी दहा बारा लोक आहेत मुंडीपारचे.
टोटल टोटल मजूर तुम्ही दहा बारा तुमच्या गावचे झाले.
नाही हो, तर असे कमी सत्तर माणसं असतील ते आता आहे चालू, ते पंचवीस तीस चाळीस
हो.
हो का?
काय केले ते
आता काही लोक गेले साहेब गड्डे खोदून.
हो का?
हो का करतील ते ती
अच्छा, सत्तर एक लोक आहेत.
हो जी हो.
जास्ती असेल कोणाला अंदाज जी अंदाज सांगला
हो बरं, हो हो बरोबर. आता झालं का तुम्ही सुट्टी?
का करू ते मग काय सक
म्हणजे आता किती गड्डे खोदले तुम्ही आता?
सोळा सोळा बत्तीस.
सोळा गड्डे खोदले तुम्ही एका जणांना.
हो
हो एक हजार म्हणजे
तेरा रुपये रोजी, तेरा रुपये गड्डा.
हो
हो, तेरा रुपये गड्डा साहेब. तरी का परवडते, मेहनती काम आहे
आता केल्याशिवाय गत नाही आता का करू
बरं.
ते बरं झालं पाऊस आला तर की थोडं लवकर खोदते, नाही
लवकर होते
नाही पहिले दोन
तर अडचण.
साहेब.
दिवसाचं मान आहे का आठ आठ गट्टे झाले.
हां हो का?
दोन दिवसाचे.
हां
मग का परवडेल आहे?
बरं
आता का करेल घर रंग कोणी शंभर रुपये देतील कोणी चोऱ्या करून तुम्हीच म्हणाल अरे चोऱ्या केल्या बिचाऱ्यानं
बरोबर बरोबर
हां बरोबर बरोबर बरोबर.
शंभरच सही. हां आता कामच नसं तर का करू?
बरोबर.
यात गड्डे इथं काय बोर्ड बिर्ड लावलं नाही कुठं?
काय झालं असतील दोन ना का जाण तेवढा प्रश्न मामला का
तर बोर्डाकडे लक्ष नाही दिला कोणी.
तुमचा नाव म्हणजे लावला का बोर्ड?
मालूम नाही तर कोणाकडे बोर्ड लावला.
नाही साहेब नाही बोर्ड गिर्ड काय नाही
बोर्ड वगैरे दिसला नाही साहेब.
अच्छा,
हो का?
काय नाही
नाही, काम सुरू करायच्या आधी बोर्ड लावले पाहिजे ना.
नाव का तुमचं?
आमचा क्षीरसागर
हां, क्षीरसागरचे, मुंडेबारचे.
पूर्ण नाव सांग ना, का नाव सांगतेस तर.
गंगाराम दादाराम क्षीरसागर
रामकृष्ण नेता रामराव, रामकृष्ण नेताराम राऊत, राजेश रामकृष्ण राऊत.
आणि तुमचा तुमचा भाऊ? अच्छा,
हा याचा मुलगा.
मुंडेपार. मी मुलगा त्यांचा.
मुंडेबार. अच्छा. एफ डी सी एम भंडारा जिले के अंतर्गत वन परिक्षेत्र कार्यालय सोनेगांव के माध्यम से चिचगांव बीट में ये कक्ष क्रमांक है एक सौ छियासी, यहाँ पर पच्चीस हेक्टेयर क्षेत्र के अंदर मिश्र रोपवन यहाँ लगाने का काम चालू है। इसके लिए गड्ढे खोदने का काम चालू है और बताया गया है कि यहाँ करीबन सत्ताईस हज़ार से भी ज़्यादा गड्ढे खुदाई का काम यहाँ पर हो रहा है। सबसे बड़ी बात है कि पूरा का पूरा काम नियम बाय चल रहा है। एम आर ई जी एस के माध्यम से ये काम काम मंजूर करके पता चला है। एम आर ई जी एस के माध्यम से काम भले ही पता मतलब मंजूर है, तेरह रुपया उनसठ पैसा मजदूरों को प्रति गड्ढा यहाँ पर मजदूरी दी जा रही है। एक गड्ढे के हिसाब से तेरह रुपया उनसठ पैसा। मतलब अगर देखा जाए तो एम आर ई जी एस की आ, नियम के अनुसार दो सौ दस रुपया मजदूरी होती है। दो सौ दस रुपये का एवरेज को पकड़कर यहाँ के बीट गार्ड और यहाँ के आर एफ ओ ने मजदूरों का आर्थिक शोषण करना चालू कर दिया, क्योंकि कम मजदूरी देकर उनके तरफ से ज़्यादा काम करवाने की भी कोशिश की जा रही है। हमने प्रत्यक्ष घटनास्थल पर जाकर देखे तो यहाँ पर अभी आज की तारीख जो है, आज के डेट में यहाँ पर गड्ढे खुदाई का काम चालू है। साठ से सत्तर लेबर यहाँ पर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं और नियम ऐसा है कि छब्बीस जून के बाद में किसी भी हालत में गड्ढे खुदाई का काम नहीं किया जाता है। छब्बीस जुलाई आखिरी डेट होती है, अब छब्बीस जून आखिरी डेट होती है। लेकिन आज की डेट अगर देखा जाए तो आज की डेट में भी यहाँ पर खड्डे खुदाई का काम चालू है। और यहाँ पर मजदूर बारह साढ़े बारह बजे तक उनको जो टारगेट दिया हो गया है, सोलह गड्ढे केवल खोदना उनको, एक दिन के अंदर सोलह गड्ढे खोदना है। बहुत सारे मजदूर जो है सोलह गड्ढे ग्यारह बारह बजे खोद कर ही वापस चले जाते हैं। मतलब अगर उनके क्षमता के अनुसार उनको अगर काम दिया जाए तो उससे सर जो नियम है कि जो सरकारी मजदूरी है उससे डेढ़ गुना मजदूरी भी मजदूर मजदूरों को मिलना चाहिए, लेकिन उस नियम को हड़ताल में मतलब फंसा गया है। यहाँ पर उतनी मजदूरी नहीं दी जा रही है। हमने घटनास्थल का जायजा लिया, आपने देख रहे हैं कि गड्ढे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अभी बारिश के दिनों में बारिश चल रही है, बारिश के दिनों में यहाँ पर गड्ढे खुदाई का काम चालू है। और इस गड्ढे खुदाई के बारे में यहाँ पर प्रत्यक्ष घटनास्थल पर आ, इस प्लांट पर यहाँ की जो वनरक्षक है डी डी मेसराम यहाँ पर उपस्थित मिले हमको। मेसराम जी से हमने बात करने की कोशिश की, लेकिन कैमरे के सामने मेसराम बोलने के लिए तैयार नहीं है। आखिर क्यों? अगर यहाँ काम ईमानदारी से हो रहा है, सच्चाई से काम हो रहा है, तो कैमरे के सामने बोलने के लिए क्यों ये अधिकारी हिचकिचा रहे हैं, ये समझ के परे है। यहाँ पर छब्बीस जून के बाद में गड्ढे खुदाई का काम नहीं होना चाहिए था, गड्ढे खुदाई का काम हो रहा है। अभी शंका इस बात की है कि क्या इस मिश्र रोपवन में आने वाले दिनों में पेड़ वास्तव में लगाए जाएंगे कि केवल गड्ढे यहाँ शो किए जाएंगे और गड्ढे के पैसे यहाँ से उठाए जाएंगे। बहुत सारा जो रिकॉर्ड पर जो दिखाया गया, रिकॉर्ड पर जो प्रत्यक्ष रूप में दिखाया गया, प्लांट पर वो काम बिल्कुल नहीं किया गया, ये दिखाई देता है। हमने मेसराम से बात करने की कोशिश की, मेसराम कैमरे के सामने आने के लिए तैयार नहीं है, मेसराम कैमरे के सामने बोलने के लिए तैयार नहीं है। कह रहे हैं कि हमारे सीनियर ऑफिसर आपसे बात करेंगे। अब हम कम से कम डेढ़ घंटा हो गया यहाँ पर खड़े हैं, डेढ़ घंटे में इनका कोई सीनियर ऑफिसर प्रत्यक्ष घटनास्थल पर आने के लिए तैयार नहीं है। आखिर कैमरे के सामने आकर सच्चाई बयान करने के लिए ये अधिकारी क्यों डर रहे हैं, ये भी एक सवाल खड़ा होता है। अगर काम ईमानदारी से हो रहा है या काम बिल्कुल ईमानदारी से नहीं हो रहा है, रिकॉर्ड पर अलग दिखाई दिया जा रहा है और वास्तव प्रत्यक्ष रूप में यहाँ पर अलग काम दिखाई दे रहा है। इसका मतलब यह है कि नियम बाह्य काम करके लाखों रुपए का गबन करने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। मैं Nishad Lanjewar, M N S news, Bhandara.
M N S news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।